बुलबुल नाम की एक लड़की थी। उसे फोटो खिंचवाने का बहुत शौक था। वो जहां भी जाती थी फोटोज खींचती रहती थी और उन्हें अपने सोशल मीडिया पर अपलोड करती थी। एक बार वो अपने दोस्तों के साथ घूमने गई थी। अरे तुम लोग क्या तब से बैठकर बस बातें किए जा रहे हो, एक फोटो तो खींचो मेरी। सोशल मीडिया पर लोग इंतजार कर रहे होंगे मेरा कि मैं कब अपने फोटोज डालूंगी। अरे बुलबुल, क्या तू हर वक्त बस फोटोज ही खींचती रहती है? अरे इस फोन और कैमरे के बाहर भी एक दुनिया है, जरा इसको भी एंजॉय कर ले।
हाँ बुलबुल, तुम तो घर पर भी यही करती थी और यहाँ भी एक वही कर रही हो, कुछ तो चेंज करो।
हाँ रोहन, ये तुमने एकदम पते की बात कही है, कुछ तो चेंज करना चाहिए मुझे। तो ठीक है, मैं फोन से फोटोज नहीं खींचूंगी, बल्कि मैं एक Photo Studio पर जाकर फोटो खिंचवाऊंगी और फिर उसे सोशल मीडिया पर डालूंगी।
हे भगवान, मैं क्या कह रहा हूं और तुम क्या सुन रही हो। जाओ जो मन में आए करो, हमें ये छुट्टियां एंजॉय करने दो प्लीज।
इसके बाद बुलबुल अपना फोन और बैग लेकर वहां से चल देती है और उसके दोनों दोस्त रोहन और मीरा वहीं बैठे रहते हैं। देखना रोहन, ये इसकी आदतें इसे एक दिन बहुत महंगी पड़ेंगी।
छोड़ो उसे, हमें क्या, हम अपनी छुट्टियां अच्छे से एंजॉय करेंगे।
बुलबुल चलते चलते काफी दूर निकल आई थी, लेकिन उसे कहीं भी कोई Photo Studio नहीं दिखा। लेकिन अचानक से उसकी नजर एक दुकान पर पड़ती है जिस पर बड़ा सा बोर्ड लगा था। उस पर लिखा था सरप्राइज फोटो बूथ। अरे ये तो बड़ा ही यूनिक नाम है। खैर चलो, आखिरकार मुझे Photo Studio तो मिला। बुलबुल जल्दी से स्टूडियो के अंदर चली जाती है। वहां जाकर बुलबुल दंग रह जाती है क्योंकि अंदर एक चुड़ैल खड़ी थी। अरे बाप रे, ये तो एक चुड़ैल है, भागो भागो भागो, मुझे जाने दो, मुझे मत मारना। अरे अरे, कहाँ भाग रही हैं आप मैडम? आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, मेरा ही Photo Studio है ये। बताइए आपको कैसी फोटो खिंचवानी है? क्या? अच्छा, अब, मगर मैंने तो ऐसा पहली बार देखा है। अब माफ करना, मैं थोड़ा डर गई थी। जी कोई बात नहीं, अक्सर लोग यहाँ आकर ऐसे ही डर जाते हैं। मैं समझ सकती हूँ, लेकिन आप विश्वास करिए आपको मुझसे कोई खतरा नहीं है। जी लेकिन लेकिन आप यहाँ कैसे, मतलब ये स्टूडियो आपने कब और कैसे खोला? दरअसल जब मैं जिंदा थी तब मैं एक फोटोग्राफर थी। मुझे बहुत बड़े बड़े लोगों ने अपने फंक्शंस में बुलाया था फोटो खींचने के लिए, लेकिन एक दिन एक्सीडेंट में मेरी मौत हो गई और तब से मैं यहाँ वहां भटक रही थी। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी फोटोग्राफी जारी रखूं, तो बस मैंने ये स्टूडियो खोल लिया। ओह क्या बात है, ये तो सच में बहुत इंस्पायरिंग है। आप तो कितनी महान हैं, आपने मरने के बाद भी अपना शौक जिंदा रखा। वाह वाह वाह। जी शुक्रिया, चलिए मैं आपकी फोटो खींच देती हूँ। बताइए कैसी फोटो खिंचवाना चाहेंगी आप? वो दरअसल मुझे अपने सोशल मीडिया के लिए फोटोज खिंचवानी है, और हाँ मैं आपका ये यूनिक Photo Studio भी उस पर डालूंगी, वो उससे मेरे व्यूज बढ़ेंगे ना, इसीलिए। <laughs> हाँ हाँ जरूर जरूर आइए ना। फिर बुलबुल अपना मोबाइल निकालकर स्टूडियो का वीडियो बनाने लगती है। देखिए दोस्तों, आज मैं आई हूँ इस कमाल के Photo Studio में जिसकी मालकिन ये मिस चुड़ैल जी हैं। आप सब भी यहाँ आकर फोटो जरूर खिंचाइए। फिर बुलबुल सीट पर जाकर बैठ जाती है और चुड़ैल अपने कैमरे से बुलबुल की फोटो खींचती है। जैसे ही वो कैमरे का बटन दबाती है वैसे ही बुलबुल गायब हो जाती है और वहां पर एक तस्वीर आ जाती है। बुलबुल का फोन वहीं पर गिर जाता है। <laughs> ये लो, एक और फोटो जुड़ गई मेरी इतनी बड़ी कलेक्शन में। अब इसे भी सजा कर रख देती हूँ बाकी इंसानों के साथ। चुड़ैल बुलबुल की फोटो को सामने रख देती है जहां कई लोगों की फोटोज थी। असल में वो सब फोटोज में अलग-अलग लोग कैद थे जिन्हें चुड़ैल ने अपने जादुई कैमरे से कैद किया था। उधर दूसरी तरफ बुलबुल के दोस्त उसे हर जगह ढूंढ रहे थे।
अरे यार, ये बुलबुल आखिर चली कहाँ गई? हमें वापस घर भी जाना है और इसका कोई अता पता नहीं है। चलो हम अकेले ही वापस चलते हैं।
ये तुम कैसी बातें कर रहे हो रोहन? हम अपनी दोस्त को ऐसे किसी अनजान जगह पर अकेले छोड़कर कैसे जा सकते हैं? चलो उसे ढूंढते हैं।
रुको, सोशल मीडिया पे चेक करता हूँ। वो जहां भी होगी वहां की फोटोज जरूर डाली होगी उसने।
तभी रोहन अपने फोन में बुलबुल की प्रोफाइल खोलता है और उसमें उसे एक वीडियो दिखती है जो कि बुलबुल ने थोड़ी देर पहले ही डाली थी। रोहन को पता चलता है कि बुलबुल किसी अजीब से Photo Studio में थी जहां एक चुड़ैल मालकिन थी और उसके बाद वो ऑनलाइन ही नहीं आई।
हो ना हो ये बुलबुल यहीं पर होगी। चलो चलकर उसे ढूंढते हैं। भला कोई ऐसी डरावनी जगह कैसे जा सकता है?
मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रहा है रोहन। इतनी देर से बुलबुल ने कुछ पोस्ट नहीं किया। कहीं इस चुड़ैल के Photo Studio में कुछ गड़बड़ तो नहीं है?
अब ये तो वहां जाकर ही पता चलेगा। बस देखो हम भी बुलबुल के साथ शहीद ना हो जाएं।
फिर रोहन और मीरा उस Photo Studio को ढूंढने में लग जाते हैं और थोड़ी देर में वो वहां पहुंच जाते हैं। देखो ये जगह सच में कितनी अजीब है। पता नहीं बुलबुल यहाँ क्यों आई, न जाने उसका क्या हाल हो रहा होगा यहाँ।
यहाँ एक खिड़की है मीरा, आओ झांक कर देखते हैं कि अंदर क्या हो रहा है।
मीरा और रोहन खिड़की से झांक कर देखते हैं कि वहां वही चुड़ैल थी जिसका वीडियो बुलबुल ने डाला था और वो एक लड़के की फोटो खींच रही थी। लेकिन फोटो खींचते ही वो लड़का खुद एक फोटो में बदल गया। ये देखकर रोहन और मीरा बहुत डर गए।
भागो भागो, ये तो बहुत खतरनाक चुड़ैल है। भागो, अपनी जान बचाओ मीरा, भागो।
कहाँ भाग रहे हो तुम? वो देखो बुलबुल की फोटो भी वहीं रखी हुई है। इसका मतलब कि बुलबुल भी फोटो में कैद है। हमें उसे बचाना होगा।
नहीं नहीं, मुझे यहां नहीं रुकना। मुझे जाने दो, मुझे डर लग रहा है। प्लीज मुझे जाने दो मम्मी।
तुम्हें शर्म नहीं आ रही रोहन? मम्मी मम्मी करके रो रहे हो। जाओ, तुम्हें जाना है तो जाओ, पर मैं अपनी दोस्त को यहाँ अकेले नहीं छोड़ूंगी। मैं उसे वापस लेकर ही घर आऊंगी। इतना कहकर मीरा स्टूडियो के अंदर चली जाती है। उसे अंदर जाता देखकर रोहन भी उसके पीछे जाता है। आइए आइए, जब से उस अनजान लड़की ने मेरे बारे में अपने सोशल मीडिया पर डाला है तब से मेरे यहाँ कस्टमर्स की लाइन लगी हुई है। बताइए कैसी फोटो चाहिए आपको? हाँ हाँ, आपने बिल्कुल ठीक कहा, हम भी उसको देख कर आए हैं। तो तो वो लड़की अभी कहाँ है? मीरा की ये बात सुनकर चुड़ैल को गुस्सा आ जाता है। उससे तुम्हें क्या, आओ और आकर फोटो खिंचाओ बस।
मीरा रोहन को इशारा करती है कि वो जाकर फ़ोटो खिंचवाए। रोहन डर जाता है और मीरा के पास जाकर धीरे से कहता है,
अरे मीरा, ये तुम क्या कर रही हो? तुम अब अब क्या मुझे बलि का बकरा बनाओगी?
चुप हो जाओ रोहन और जितना कहती हूँ उतना करो। जाओ और जाकर फ़ोटो खिंचाने के लिए बैठ जाओ। देखो मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूँगी। रोहन डरते डरते जाकर चेयर पर बैठ जाता है और चुड़ैल अपना कैमरा लेकर आ जाती है। ओह वाह, कितना सुंदर कैमरा है। लाइए, क्या मैं इसे देख सकती हूँ? क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं अपना कैमरा किसी को छूने भी नहीं देती हूँ। मीरा समझ जाती है कि कैमरे में कोई ना कोई राज छुपा है। उसे एक आइडिया आता है। अच्छा, इसके पहले कि आप हमारी फ़ोटो खींचे, क्या मैं आपकी अभी तक खींची हुई फ़ोटोज़ देख सकती हूँ? उससे हमें आइडिया मिल जाएगा कि हम किस पोज में फ़ोटो खिंचा सकते हैं। ठीक है, मैं अभी एल्बम लेकर आती हूँ और आपको फ़ोटोज़ दिखाती हूँ। इतना कहकर चुड़ैल एल्बम लेने चली जाती है और पीछे से मीरा मौके का फ़ायदा उठाकर उसका कैमरा उठा लेती है। चुड़ैल उसे देख लेती है और चिल्लाने लगती है। नहीं, मैंने कहा ना मैं अपना कैमरा किसी को भी छूने नहीं देती हूँ। वापस रखो उसे वरना अच्छा नहीं होगा। चुड़ैल कहीं की, जल्दी से हमारी दोस्त को आज़ाद कर वरना आज तेरी खैर नहीं। हम दोनों मिलकर तुझे बहुत मारेंगे, समझी? चुड़ैल को गुस्सा आता है और वो रोहन को मारने के लिए आगे बढ़ती है। अरे नहीं, छोड़ दे उसे चुड़ैल। मीरा हाथ में पकड़ा हुआ कैमरा ज़मीन पर पटक देती है और उस कैमरा को तोड़ देती है। कैमरा टूटते ही फ़ोटोज़ में कैद सभी लोग आज़ाद हो जाते हैं। नहीं नहीं, मेरी सारी मेहनत बर्बाद हो गई। ये सब तो आज़ाद हो गए। ये तुम लोगों ने क्या किया? सभी लोग चुड़ैल को गुस्से से देखते हैं और उसे मारने लगते हैं। किसी तरह चुड़ैल वहाँ से अपनी जान बचाकर भागती है। बुलबुल अपने दोस्तों को देखकर बहुत खुश होती है। दोस्तों, तुम मुझे बचाने आ गए। अगर तुम ना आते तो पता नहीं मेरा क्या होता। चलो अब यहाँ से चलते हैं, वापस घर भी चलना है अब हमें।
बुलबुल, आज के बाद कभी भी अजीब सी फ़ोटोज़ खींचने के बारे में मत सोचना। हम हम हर बार नहीं आएँगे तुम्हें बचाने।
नहीं नहीं, अजीब तो क्या, मैं अब आम फ़ोटोज़ भी नहीं खींचूँगी। आज से भूल गई कि फ़ोटोज़ खींचना क्या होता है। बुलबुल की बात सुनकर रोहन और मीरा हंसने लगते हैं और वो तीनों वापस अपने घर चले जाते हैं। उस दिन के बाद से किसी ने भी उस चुड़ैल को Photo Studio के आसपास भी नहीं देखा और ना ही कभी दोबारा कोई उस स्टूडियो के अंदर गया।